आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
समतल सतह या समतल दर्पण की तरह जो है पर प्रकाश के परावर्तन के नियमों का उल्लेख कीजिए और आरेख पर परावर्तन तथा आपतन के कोणों को चिन्हित कीजिए, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा बेटा इसका उत्तर। सबसे पहले तो हम लोग क्या कर लेते हैं बेटा, एक समतल सतह ले लेते हैं। तो समतल सतह है बेटा हमारे पास में ये कुछ इस तरीके से, ठीक है, ये हमने ले ली है। यहाँ पर इसके एक तरफ में ये हमने पॉलिश कर दिया, ये एक तरीके से समतल दर्पण हो गया एकदम चिकना, ठीक है। अब हमने क्या कर दिया बेटा, एक प्रकाश की किरण को इस पर आपतित किया कुछ तिर्यक, कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये क्या है हमारे पास में, आपतित किरण, आपतित किरण है ना। अब ये जिस बिंदु पर भी यहाँ पर गिरती है, ये वाला बिंदु, इस वाले बिंदु को बोलते हैं बेटा हम लोग आपतन बिंदु। क्या बोलते हैं? आपतन बिंदु कहते हैं। तो इस आपतन बिंदु के से गुजरता हुआ इस सतह के जो लंबवत ये जो होता है, है ना, इसको हम लोग अभिलंब कहते हैं। इसको क्या कहते हैं बेटा? अभिलंब, ठीक है, अभिलंब कहते हैं, ओके। और जब ये इस पर टकराती है तो टकराने के पश्चात ये कैसे चली जाती है, ये कुछ इस तरीके से उसी माध्यम में वापस लौट जाती है। प्रकाश की इसी घटना को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, परावर्तित किरण कहते हैं, ठीक है। ये हो गया हमारे पास में। अब ध्यान से देखिएगा कमाल की बात क्या है। कमाल की बात यह है बेटा कि ये वाला जो कोण होता है अभिलंब और आपतित किरण के बीच का, इस वाले कोण को हम लोग बोलते हैं बेटा आई, ठीक है। और ये वाला जो कोण होता है परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच का, इसको हम लोग बोलते हैं आर। तो यहां पर जो कोण आई है इसको हम लोग बोलते हैं आपतन कोण, ठीक है, आपतन कोण है ना। और जो कोण आर है उसको हम लोग बोलते हैं परावर्तन कोण, ठीक है, परावर्तन कोण। अब परावर्तन के नियम हमें बताने हैं, तो ध्यान से देखिएगा परावर्तन के नियम क्या हैं। परावर्तन के नियम, ठीक है। एक तो सबसे पहला वाला तो यह है कि जब भी परावर्तन होगा हमेशा याद रखिएगा बच्चों, जो एंगल आई होगा आपतन कोण का मान हमेशा परावर्तन कोण के बराबर ही होगा। अगर ये 45 डिग्री पर आ रही है 45 डिग्री पर ही जाएगी, 30 डिग्री पर आ रही है 30 डिग्री पर ही ये जाती है, ठीक है। तो एक तो ये हो गया। और जो दूसरे नंबर पर आता है वो ये है बेटा कि आपतित किरण, आपतित किरण कोमा परावर्तित किरण कोमा व अभिलंब, है ना, अभिलंब तीनों तीनों आपतन बिंदु पर एक ही तल में होते हैं, है ना? आपतन बिंदु पर बिंदु पर एक ही तल में होते हैं, एक ही तल में होते हैं, ठीक है? तो ये इसके दो परावर्तन के नियम होते हैं। एक ही तल में होने का मतलब क्या है? अगर आप इधर से देखेंगे, है ना, इधर से अगर आपने देखा तो ये वाली जो किरण है ना, लाल वाली, ये अभिलंब को और ये नीली वाली को, परावर्तित किरण को ढक लेगी। ये तीनों के तीनों एक ही लाइन में होते हैं बेटा। इसी को हम लोग बोलते हैं एक ही तल में होना। तो यही इसका उत्तर है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।